2014 में जो WWE company के अंदर हुआ था, क्या वो रिपीट हो रहा है? आप लोग इस पिक्चर को देखो जहां पे आपको पता है बटिस्टा ने रॉयल रंबल के अंदर रिटर्न किया था, रैंडी ऑर्टन के पास दोनों चैंपियनशिप थी, सारे लोग डैनियल ब्रायन को सपोर्ट कर रहे थे। और इस बार क्या सेम चीज है, कोडी रोड्स बटिस्टा का रोल एक तरीके से प्ले कर रहे हैं, रोमन रेंस वैसे ही जैसे रैंडी ऑर्टन के पास दो चैंपियनशिप थी और जैसे सब डैनियल ब्रायन को सपोर्ट कर रहे थे वैसे ही अब सब Sami Zayn को सपोर्ट कर रहे हैं। और अगर ऐसा सच में है तो भाई जैसे बटिस्टा की वाट लगा दी थी उस समय लोगों ने, हो सकता है कोडी रोड्स का वो मूवमेंट ही क्रिएट ना हो, तो ये बड़ा खतरा हो सकता है WWE के लिए। Sami Zayn के साथ कुछ करना पड़ेगा WWE तुमको, वरना तुम्हारे ऐसी तैसी हो जाएगी WWE fans की तरफ से। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड के अंदर। आजकल चैनल पर वीडियोस काफी आ रही हैं, I hope आप उसे एंजॉय भी कर रहे होगे। सबसे पहले गाइस हम लोग शुरुआत करते हैं मंडे नाइट RAW की व्यूअरशिप के साथ में। खुशी की बात है, व्यूअरशिप भले ही घटी है फिर जो भी है, WWE Monday night Raw की व्यूअरशिप 2 मिलियन से ऊपर है। इस हफ्ते की व्यूअरशिप है 2.1 मिलियन व्यूअर्स। लास्ट वीक की जो व्यूअरशिप थी जो बड़ी तगड़ी आई थी WWE की, मतलब RAW की 30th anniversary की, वो 2.344 मिलियन व्यूअर्स थी। तो ये काफ़ी अच्छी बात है कि WWE को व्यूअरशिप के मामले में अभी तो फिलहाल ऊपर ही है वो। हालांकि रॉयल रंबल की बात कर तो बहुत सारे लोग एक्सपेक्ट ये भी करेंगे कि अच्छी होनी चाहिए थी, बट ठीक है, 2 मिलियन से ऊपर है। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और John Cena के बारे में सैड अपडेट है। वैसे एक्सपेक्टेड भी थी, मैंने आपसे कहा था कि फरवरी और मार्च के महीने में जो शेड्यूल है वो बहुत बिजी होने वाला है John Cena का। रोड टू रेसलमेनिया के अंदर वो अवेलेबल नहीं होंगे। और गाइस वैरायटी के अकॉर्डिंग जो John Cena है वो ऑस्ट्रेलिया पहुंच चुके हैं अपनी नई मूवी की शूटिंग के लिए। अब इससे बात क्लियर है कि वहां पर काफ़ी टाइम उनका लगने वाला है और उनका वहां पर टाइम लगेगा, इसका मतलब कि वो WWE के अंदर नहीं आ पाएंगे और रॉयल रंबल पे भी John Cena नहीं आए, अपनी कोई फ्यूड को स्टार्ट करने नहीं आए। तो क्या इसका मतलब ये है कि John Cena कंपीट ही नहीं कर रहा रेसलमेनिया के अंदर? प्लान्स John Cena को लेकर WWE चुटकी बजा के चेंज कर देती है, क्योंकि John Cena मानते हैं WWE की <laughs> किसी और सुपरस्टार की तरह नहीं जिसको हम रॉयल रंबल के अंदर एक्सपेक्ट कर रहे थे। मजाक कर रहा था, पता ही है। तो John Cena आ जाएंगे कभी भी कंपनी के अंदर, अब देखते हैं रेसलमेनिया के अंदर उनका क्या होता है सीन, बट फिलहाल अभी वो काफ़ी बिजी रहने वाले हैं। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ और अपने दिलों पर हाथ रख लो क्योंकि तुम्हारा दिल काफ़ी भारी हो जाएगा ये देख के। Sami Zayn ने इस वाले ट्वीट को किया अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर, जहां पर उन्होंने पिक्चर को पोस्ट किया हुआ है और जो उनकी ब्लड लाइन की मेमोरीज हैं सारी की सारी, उन्होंने उसे ट्रैश can के पास रख दिया, यानी कि कचरे में डाल दिया है। यहाँ पर ऑनररी ऊस जब वो बने थे we the ones करके, जब ऊसोस के साथ एंट्री हो रही है, पूरी ब्लड लाइन रिंग के अंदर है जब Sami Zayn हुआ करते थे, वॉर गेम्स के अंदर वाली जो पिक्चर है इसको Sami Zayn ने यहाँ पर डाला हुआ है। इवन WWE भाई, तो तुम कितना कितना तुम बिजनेस दिमाग से सोचते हो, बड़ा सही सोचते हो तुम, जो भी है सीखना चाहिए WWE की ये जो टीम है उनसे सभी को। WWE shop ने एक नई merchandise निकाल दी है Sami Zayn की, जहां पर सैमी ऊसो हटा के उसके ऊपर पैच लग गया है जेन का, Sami Zayn बन चुके हैं दोबारा से वो। और मुझे लगता है इस वाले टी शर्ट को भी जो फैंस सपोर्ट करते हैं Sami Zayn को, वो बहुत ज़्यादा खरीदने वाले हैं, क्योंकि अब सैमी ऊसो तो वो रहे नहीं ना, उनको रहने दिया गया और वो गलत चीज़ बिल्कुल भी देखना बर्दाश्त नहीं कर पाए, तो इस वजह से वो दोबारा से Sami Zayn बन चुके हैं। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ भाई अगले स्मैकडाउन के एपिसोड के लिए। मुझे सही में याद नहीं आ रहा कि लास्ट टाइम मैं WWE के किसी वीकली शो के लिए इतना कब एक्साइटेड हुआ हूँ, भले ही किसी का रिटर्न अनाउंस हो या फिर ना हो, इतनी एक्साइटमेंट कभी नहीं हुई जितनी अगली स्मैकडाउन की, क्योंकि इतनी सारी स्टोरीज हैं जो कि अभी WWE को हमारे सामने अनफोल्ड करना है, वो भी बहुत सारे ट्विस्ट, धमाके और मतलब किसी एक मूवी की तरह जैसे मूवी को एंजॉय करते हैं।
अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और लोगन पॉल ने अपने इंपल्सिव पॉडकास्ट के अंदर उस वाले मूवमेंट के बारे में बात करी जो रिकोशे के साथ उन्होंने रॉयल रंबल के अंदर किया था, जब दोनों आके ऐसे चिपक गए थे। लोगन पॉल ने इसके बारे में कहा कि जब मुझे इस बारे में बोला गया तो मैं कह रहा था कि सच में पॉसिबल है, और जब भी मुझे ऐसा लगता है कि क्या ये पॉसिबल है और अगर वो पॉसिबल हो जाता है तो समझ लो वो चीज़ इनक्रेडिबल है। उस चीज़ को करा लोगन पॉल ने, वो काफ़ी ज़्यादा खुश थे। और गाइस लोगन पॉल की अभी जिंदगी में काफ़ी खुशियां भी चल रही हैं, क्योंकि जो उनकी प्राइम ड्रिंक है वो ऑफिशियल स्पोर्ट्स ड्रिंक बन चुकी है UFC के लिए। इस बात को ऑफिशियली लोगन पॉल ने अपने ट्विटर अकाउंट के ऊपर अनाउंस किया। यहाँ पे वो जो कॉन्ट्रैक्ट उसको साइन करें, भाई 200K यानी कि 2 लाख से ऊपर लाइक्स हैं ट्विटर के ऊपर। ये लाइक्स होते नहीं है यूजुअली इतने। इवन लोगन पॉल इसको लेकर काफी इमोशनल भी थे, उन्होंने I could cry करके भी लिखा हुआ है जब वो अपनी प्राइम ड्रिंक के ऊपर UFC को लिखा हुआ देख रहे हैं। वैसे गाइस मैं आपको बता दूं जो ये ड्रिंक है ना प्राइम लोगन पॉल की, वो बहुत ज़्यादा महंगी भी है। अभी आयुष से मेरी बात हुई थी कनाडा में, उन्होंने कहा था कि भाई $12 की मुझे ड्रिंक मिली है। इसके साथ साथ ये ड्रिंक का बिजनेस बहुत अच्छा चल रहा है शुरुआती अपने टाइम में, ऐसा जो बिजनेस होता नहीं है जो इतना बढ़िया चल जाए, लेकिन लोगन पॉल ने इस चीज़ को पॉसिबल करके दिखा दिया है। काफ़ी सेट चली लाइफ। वैसे अभी उनके साथ क्रिप्टो का स्कैम वगैरह वगैरह वाली चीज़ भी जुड़ी हुई थी, तो कॉन्ट्रोवर्शियल भी है, लेकिन हाँ गाड़ी अच्छी भी चल रही है उनकी। कोडी रोड्स के बारे में गाइस कुछ विंस रूसो की तरफ से बात की गई और उन्होंने ये कहा कि जब कोडी रोड्स ने WWE के साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया तो ये बात पूरी पूरी पॉसिबल है कि उनको गारंटीड वर्ल्ड टाइटल पुश के लिए बात की गई होगी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर, तभी कोडी रोड्स कंपनी के अंदर। और इस बात में तो कोई भी शक नहीं है कि क्रिएटिव जो चीज़ है उसको अपने पास रखने के लिए कोडी रोड्स ने कहा होगा, तभी कोडी रोड्स WWE company के अंदर आ पाए। और वो चीज़ हम लोग यहाँ पर होती हुई देख भी रहे हैं कि जैसे कोडी रोड्स आए, जो पहली रेसलमेनिया है उसको ही उनको मेन इवेंट करने का मौका मिल रहा है रॉयल रंबल जीतने के बाद में। बहुत सारे फैंस ऐसे भी हैं जो कि डिसअपॉइंट हैं इस चीज़ से, यार कोडी रोड्स आए तुम किसी और को मौका दे सकते थे, क्या कोडी रोड्स कोडी रोड्स, बट मेरे ख्याल से सही है, नए सुपरस्टार तो नहीं है कोडी रोड्स, लेकिन WWE के अंदर पहले कुछ ऐसा करने का मौका उनको मिला नहीं था, और क्योंकि उनकी फैमिली हिस्ट्री भी है तो I think इतना तो बनता है उनके लिए। हाँ रेसलर भी अच्छे, माइक स्किल भी अच्छे, तो फिर अगर कोई स्किल्ड बंदा है तो उसके साथ अच्छी चीज़ अगर हो रही है टेलीविजन के ऊपर तो मेरे ख्याल से ऐसा ज़्यादा क्रिटिसाइज करने की जरूरत नहीं है। बाकी अपने अपने ओपिनियंस होते हैं, उसको हर किसी को रिस्पेक्ट करना चाहिए। फिन बैलर की तरफ से गाइस एक ट्वीट आता है, ये वो पिक्चर है जब एज जो है फिन बैलर के पीछे भाग रहे हैं और उन्होंने यहाँ पर अपने फिन बैलर के नाम को उसेन बैलर करके लिख दिया। उसेन बोल्ट आपको पता है काफ़ी ज़्यादा तगड़े एथलीट हैं जब भी ऐसे रेस वगैरह की बात होती है। इसके अलावा यहाँ पे एज के अगर आप एक्सप्रेशन भी देखो, मतलब लिटरली ये किसी मीम से कम नहीं है अपने आप में पिक्चर। अगर इसको कहीं सही जगह पर फिट कर दिया जाए तो बहुत कमाल का मीम बन जाएगा। और इस तरीके से फिन बैलर ने मज़े ले लिए, जबकि उनके साथ ही मज़े लिए जा रहे हैं यहाँ पर इस पिक्चर में, लेकिन अपने भी मज़े के उन्होंने मज़े ले लिए। स्लाइस रेसलिंग जो कि एक पैरोडी अकाउंट है या फिर फेक चीज़ों को फैलाने वाला अकाउंट है, उसकी तरफ से गाइस रिसेंटली कुछ रिपोर्ट आती है, आप देखो यहाँ पे <laughs> फनी है ये, इसलिए भी शेयर कर रहा हूँ। पहले तो हाँ काफ़ी सारे लोगों को ये भी लगा कि भाई सच में ऐसा हो रहा है, लेकिन रोमन रेंस और WWE ने जो कॉन्ट्रैक्ट है उसको नेगोशिएट करना शुरू कर दिया है। रोमन रेंस को पता है कि वो वैल्यूएबल है और वो यहाँ पर डिमांड कर रहे हैं होगन एंड स्टीव ऑस्टिन इन दोनों सुपरस्टार्स के ऊपर विक्ट्री लेने की, और साथ में ये भी है कि वो लाइफ टाइम डेंटल इंश्योरेंस भी मांग रहे हैं WWE company से। अब गाइस मैं आपको बता दूं ऐसा कुछ भी नहीं है, ये चीज़ पूरी फेक थी। हालांकि ट्विटर के ऊपर इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा ऐसे करके लिया जा रहा है कि हाँ ये चीज़ सच में हो रही है, बट ऐसा कुछ भी नहीं है। रोमन रेंस ने ऐसा कुछ भी नहीं कहा है। और होगन और स्टीव ऑस्टिन, भाई कौन सा ज़माना चल रहा है, ये 2000 थोड़ी चल रहा है कि उस टाइम के के हैं रोमन रेंस। अभी ऐसा कुछ भी नहीं है, ये कंप्लीटली एक फेक रिपोर्ट है। कोडी रोड्स की कल मंडे नाइट RAW से जुड़ी कुछ इंटरेस्टिंग बात है जो उन्होंने प्रोमो कट किया था RAW के एपिसोड में, उसके बारे में गाइस ये पता चला है कि वो कहीं से कहीं तक बिल्कुल भी स्क्रिप्टेड नहीं था, पूरा इंप्रोवाइज था उनका। वो कोडी रोड्स जो चाहते थे उन्होंने उस तरीके से वहां पर बात करी है जब तक जजमेंट डे नहीं आ गई। यानी जजमेंट डे के आने के बाद चीज़ें जो है वो पहले से प्लान थी, लेकिन उससे पहले कोडी रोड्स ने जो भी प्रोमो वर्क किया वो उनके खुद के इमोशन थे। और भाई वो चीज़ तुम साफ चेहरे पर देख भी सकते हो, जब कोई बंदा अपने दिल से बात बोल रहा होता है तो ना वो अपनी लाइन्स भूलता है, ना वो इतना प्रेशर में रहता है कि उसको नेक्स्ट लाइन क्या बोलनी है। एकदम चिल्ड होकर कोडी रोड्स प्रोमो कट कर रहे थे जो उनके अंदर की बातें थी। एंड I think यही चीज़ कोडी रोड्स को स्पेशल भी बना रही है आजकल। जब किसी को थोड़ा सा क्रिएटिव कंट्रोल दे दोगे तो वैसे ही काम करता है, और उसका एक एग्जाम्पल बहुत अच्छे कोडी रोड्स भी हैं। अब देखो जब रोमन रेंस के सामने वो स्टेप अप करते हैं तो और कितने अच्छे एग्जाम्पल सेट कर पाते हैं। कल वाली वीडियो के अंदर मैंने आपसे कहा था कि लोगन पॉल और सेथ रॉलिंस ये एक ऐसा मैच है जो कि शायद WWE WrestleMania के अंदर करवा सकती है। अब गाइज इसके बारे में क्या रिपोर्ट है कि लोगन पॉल शेड्यूल्ड है रेसलमेनिया में मैच हासिल करने के लिए, और जो करंट टॉक है इस समय लोगन पॉल का मैच करने के लिए नाइट 1 के ऊपर वो अगेंस्ट सेथ रॉलिंस ही है। यानी कि वो जो बैक स्टेज हमने चीज देखी थी उसका कुछ मतलब था, ऐसा नहीं है कि WWE ने सिर्फ इसलिए कर दिया था कि हाँ उनको कुछ भी करना है। तो लोगन पॉल और सेथ रॉलिंस ये मैच में WWE plan कर रही है। ऑफिशियल कुछ भी नहीं है, कंफर्म भी नहीं है, लेकिन अभी टॉक्स के अंदर ये है। अगर कुछ बात बनती है तो यही मैच आपको रेसलमेनिया की नाइट 1 के ऊपर देखने को मिलेगा। क्या आप खुश हो इस मैच से? सही बताना मुझे, क्योंकि <laughs> मेरे को ऐसा लग रहा है कि शायद सेथ रॉलिंस और कुछ बेटर कर सकते हैं। ये नहीं कि लोगन पॉल बेकार है, भाई लोगन पॉल और John Cena के मैच को लेकर भी मैं खुश हूँ, तो इसका मतलब ये तो नहीं है कि लोगन पॉल बेकार हैं या फिर उनको फैंस पसंद नहीं करते, लेकिन लोगन पॉल सेथ रॉलिंस ये थोड़ा अजीब सा लग रहा है कि अचानक से सिर्फ मैच करने के लिए शायद दोनों सुपरस्टार्स को आपस में लड़वा रहे हैं, बाकी ऐसा हिस्ट्री वगैरह इनकी कुछ है नहीं। बट देखो कुछ भी WWE बना सकती है इंटरेस्टिंग। रेसलमेनिया का टाइम है तो एक्सपेक्ट तो करेंगे कि जो भी करे WWE किसी भी सुपरस्टार को लेके वो अच्छा होना चाहिए। भाई अंकल हाउडी कितनी सारी मिस्ट्रीज बनाएंगे। अब अंकल हाउडी के बारे में ये बात पता चली है कि कई बार WWE uncle howdy के भेस में अलग अलग बंदों का यूज कर रही है। कभी अंकल हाउडी कोई बन के आ रहा है, कभी अंकल हाउडी कोई बन के आ रहा है। इवन जो पिच ब्लैक मैच के अंदर अंकल हाउडी ने वो भी लगाया था अपना एल्बो ड्रॉप, जो वो ऊपर से कूद गए थे। काफी सारे लोगों के अकॉर्डिंग वो असली अंकल हाउडी है ही नहीं, बल्कि वो कोई और ही अंकल हाउडी था। ये रिपोर्ट्स की तरफ से हमको पता चला है जो कि सोर्सेज की तरफ से आती है। तो अब ये तो पता था हमको, सुनने में आया था कि बो डैलस हैं इस पूरी आइडेंटिटी के पीछे, तो ऐसा भी हो सकता है कि क्या पता बो डैलस सिर्फ इसको प्ले कर रहे हैं, ब्रे वायट दिमाग से खेलें कि भैया बो डैलस को यूज कर लेते हैं, एंड में कोई और ये बंदा होगा, क्योंकि शक्ल तो भी दिखानी नहीं है तो कोई भी बंदा कैरेक्टर प्ले कर सकता है। और हमने देखा भी अंकल हाउडी की फिजिकल अपीयरेंस में भी कभी कभी चेंजेस आते हैं। शुरू में जो टाइटन ट्रॉन पे दिखता था वो अलग था, जो इन पर्सन आया वो अलग है, फिर कभी कुछ वो अलग ही दिखता है। तो अंकल हाउडी के बारे में अभी काफी ज्यादा मिस्ट्री बनी हुई है, देखते हैं एंड में अंकल हाउडी कौन निकल के आता, कौन वो सुपरस्टार होता है। और गाइस हम चलते हैं हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ, और एक खेल खेलने वाली, ट्रिक करने वाली चीज WWE ने करी।
WWE ने जो मैच अनाउंस किया है कोडी रोड्स और रोमन रेंस का, वो गाइस अभी तक किसी एक चैंपियनशिप के लिए नहीं है। मतलब ऐसा भी नहीं है कि WWE ने डायरेक्टली मना कर दिया कि चैंपियनशिप के लिए नहीं, और ना बताया है कि किस चैंपियनशिप के लिए है। मैंने पूरा WWE का आर्टिकल पढ़ा जो कि उनकी वेबसाइट के ऊपर है। यहाँ पे उन्होंने मेंशन किया हुआ है undisputed WWE universal champion Roman Reigns versus Cody Rhodes. ऐसा करके कुछ भी मेंशन नहीं है कि किस चैंपियनशिप के लिए होगा। सिर्फ इतना WWE बता रही है कि कोडी रोड्स चैलेंज कर रहे हैं रोमन रेंस को, जो कि इस समय अनडिस्प्यूटेड WWE universal champion है। स्पेसिफिकली किसी एक टाइटल का नाम यहाँ पे नहीं लिखा गया है। अब इससे ये चीज मुझे तो क्लियर लग रही है कि क्या ये दोनों चैंपियनशिप के लिए है, लेकिन वो तो पॉसिबल होता हुआ देख नहीं रहा। तो शायद WWE ने ऐसा लिखा इसलिए नहीं है किसी एक चैंपियनशिप के बारे में ताकि फैंस के लिए अभी से स्पॉइल ना हो जाए। जब दूसरे टाइटल के लिए क्या सीन होगा वो पता चलेगा, उसके बाद हम कह सकते हैं कि कोडी रोड्स और रोमन रेंस का मैच किस चैंपियनशिप के लिए होगा। वैसे रूमर्स के अकॉर्डिंग ये मैच WWE championship के लिए है। बड़ा सही खेला WWE ने, टाइटल मेंशन ही नहीं किया, सिर्फ रोमन रेंस के नाम के आगे उनके जो टाइटल्स हैं उसको लिख दिया, बाकी मेंशन उन्होंने नहीं किया इसको लेके। दिमाग तो वैसे काफी सही लगाते हैं WWE, बस इतना ही दिमाग अगर वो अब रेसलमेनिया की स्टोरी लाइन के अंदर भी लगाते तो और भी इसको देखने में मजा आ जाए। गाइस अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी तो उसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो and see you guys in my next video.